हेलो फ्रेंड्स आप सबका मेरी किचिन में एक बार फिर स्वागत है फ्रेंड्स कई बार हमारा कुछ अच्छा यम्मी मीठा खाने का मन करता है लेकिन लगता है कि कुछ ऐसी रेसिपी हो जो जट से तयार हो जाए बस आपकी यही प्राब्लम सॉल्फ करने के लिए आज में लेकर आई हूँ बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी इंस्टेंट आलमंड हल्वा इसे बनाने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन मिनिट लगेंगे और यह खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी भी होता है चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए इसे बनाने के लिए मैंने यूज किया है यह औरगैनिक आलमंड बटर यह किसी भी ग्रॉसरी स्टोर में आपको इजिली एवलेबल मिल जाएगा कोई भी घीय डालने लुमाइख फ़ै chi The Chiefój camera 2-4 वश्पी comparativejähr हथा है जो करा हिå कि हम इसे कुछ देर के लिए ऐसे बहुनेंगे ci हमें यिद्या भूनने की भी ज़रूरत नहीं है क्यों है क्योंकर कुई अलमंड बटर जणररली रोस्टेड अलमंड से ही बनाया जाता है लगबग एक नेट हो गया है यह हलका सा भुन गया है इससे जादा हमें इसे भुनने की जरूरत नहीं है अब मैं इसमें एट कर रही हूं लगबग यह दो चम्मच मिल्क पाउडर इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि लम्स ना पढ़ें अब मैं इसमें एट कर रही हूं यह हाफ कटोरी पाने हमें इसे अच्छे से चलाते रहना है ताकि इसमें कोई लम्स ना पढ़ जाए अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसे स्टेज पर मैं इसमें एट कर रही हूं यह दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी आप अपने हिसाब से चीनी की मात्रा एड़्जस्ट कर सकते हैं देखिए यह काफी अच्छा से मिक्स भी हो चुका है और धुन भी चुका है इसने पैन चोड़ना भी शुरू कर दिया है हमारा हल्वा रेड़ी है बस इसको फिनिश करने के लिए हम में इस पेट चम्मच यह घी डाल दूए देखिए फ्रेंज्स कितना अच्छा कलर आया है और कितना परफेक्ट लग रहा हमारा यह अल्मंड हल्वा और यकीन मानिए इसे बनाने मुझे केवल 3 मिनिट लगे हैं तो लीजिए फ्रेंज्स तयार है हमारा इंस्टेंट आल्मंड हल्वा इसकी रेसिपी आज ही नहीं हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले बाई